Welcome to Study Watch. On the grasshopper and cricket, grasshopper और क्रिकेट पर, ठीक है। क्रिकेट का मतलब जैसा हम जानते हैं झींगुर, और Grasshopper का मतलब टिड्डा, ठीक, ठीक है। तो टिड्डे और क्रिकेट के ऊपर क्या है, ये पूरी पोएम आधारित है, ये पूरी पोएम है, ठीक। ये पोएम है एक Grasshopper और क्रिकेट के बारे में बताया तो गया है, लेकिन इसे एक सिंबल की तरह, मौसम के सिंबल की तरह इसे रिप्रेजेंट किया गया है। और कैसे ये जो धरती का मूवमेंट है, जो धरती की गति है, इसके चलने की, इसके मधुरता की, इसके गीत की, वो कभी ख़त्म नहीं होती है, ठीक। तो कभी Grasshopper आता है इसे गीत देने, तो कभी क्रिकेट इसे अपने गानों से आनंदित कर देता है, आनंदित बना देता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस पोएम में क्या है, लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन में। Unlike the ant and the cricket, page number 21, ठीक है। चींटी और क्रिकेट से अलग, एंट का मतलब जैसा हम जानते हैं चींटी, क्रिकेट का मतलब क्या है यहाँ पर झींगुर। तो झींगुर और चींटी से अलग, अनलाइक का मतलब क्या है, जुदा, अलग, भिन्न, ठीक। चींटी और क्रिकेट से, झींगुर से अलग, पेज नंबर 21 जो हमने पोएम पेज नंबर 21 पर पढ़ी थी, उससे अलग यहाँ पर बात कही गई है। विच टेल्स अ स्टोरी, जो एक कहानी बताती है। जो हमने पेज नंबर 21 पर पढ़ा था जो पोएम, वो एक कहानी बताती है। This is a nature poem, लेकिन ये क्या है, ये एक प्राकृतिक कविता है, ये एक प्राकृतिक कविता है, ये कहानी नहीं है। जैसा हम लोगों ने पेज नंबर 21 में पढ़ा था कि एक क्रिकेट होता है और एक चींटी। चींटी बहुत मेहनती होती है, वो अपने आने वाले कल के लिए, अपने बदलते हुए मौसम के लिए वो सारे अनाज के भंडारण वो कर लेती है। लेकिन वहीं पर जो क्रिकेट होता है वो अपने गाने में, अपने आनंद में खोया रहता है। अब जब मौसम आता है सर्दियों का, तो उसे भूख लगती है और उसके पास खाने को कुछ नहीं होता है। तो इसमें एक बात बताई गई है कि आपको समय से कार्य करना चाहिए, अनुशासन में रहना चाहिए और भविष्य के बारे में भी कुछ सोचना चाहिए, उसके लिए भी बचत करके रखनी चाहिए। इस कहानी से हमने सीखा था कि परिश्रम करना चाहिए और हमें बहुत ही अनुशासित रहना चाहिए। लेकिन ये जो है on the grasshopper and cricket, ये पोएम, ये एक प्राकृतिक पोएम है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। इन इट, इसमें the grasshopper and cricket do not appear as characters in a story, ठीक है। तो इसमें क्या है, the Grasshopper and cricket, ये जो Grasshopper है और क्रिकेट है, do not appear as characters, ये चरित्र की तरह इसमें नहीं आए हुए हैं, ये चरित्र को प्रकट नहीं करते हैं, किसी भी, ये किसी भी चरित्र को प्रकट नहीं करते हैं, ठीक। इस कहानी में रेदर, बल्कि दे एक्ट एज सिंबल्स, बल्कि वो एक प्रतीक की तरह काम करते हैं, ठीक है। सिंबल का मतलब क्या है? प्रतीक, चिन्ह, ठीक। वो एक सिंबल की तरह काम करते हैं। ईच सजेस्टिंग समथिंग एल्स, प्रत्येक कुछ अलग-अलग सजेस्ट करता है, ठीक। Grasshopper अगर कुछ रिप्रेजेंट करता है तो क्रिकेट कुछ और रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर हम सजेस्टिंग को क्या कह सकते हैं? रिप्रेजेंट, ठीक। रीड द पोएम, इस कविता को पढ़िए, एंड नोटिस, और ध्यान दीजिए, how the poetry of earth keeps on through the summer and winter in a never ending song. कि इस कविता को पढ़िए और ध्यान दीजिए कि how the poetry of the earth keeps on, कि कैसे धरती का जो काव्य है, जो धरती की जो कविता है वो कैसे चलती रहती है। कीप्स ऑन का मतलब क्या है? कंटिन्यू, चलती रहती है। Through the summer and winter, वो गर्मी से सर्दी तक, ठीक, यानी वो साल के 12 महीने कैसे चलती रहती है, ठीक है। In a never ending song, एक कभी ना खत्म होने वाले गीत में, ठीक है, एक कभी ना खत्म होने वाले गीत के रूप में जो धरती का काव्य है वो चलता रहता है। कैसे चलता रहता है, इस कविता को पढ़िए और ध्यान दीजिए, आपको पता चलेगा। हु सिंग्स द सॉन्ग, कौन ये गाना गाता है। ये जो काव्य है, ये जो ऐसे तो पोएम का मतलब कविता होता है, पोएट्री का मतलब काव्य, तो हम यहाँ पर दोनों को इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेंगे। तो हु सिंग्स द सॉन्ग, इस गीत को कौन गाता है, ठीक। जैसे सॉन्ग का मतलब क्या होता है? गीत। इस गाने को कौन गाता है, चलिए देखते हैं लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन में हमें पता चलेगा। The poetry of the earth is never dead. When all the birds are faint with the hot sun and hide in cooling trees, a voice will run. तो क्या है कि the poetry of the earth, धरती का काव्य, धरती की कविता, जैसा मैंने अभी आपको कहा कि पोएट्री को हम पोएम की तरह इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। द पोएट्री ऑफ अर्थ, जो धरती का काव्य है, इज नेवर डेड, ये कभी खत्म होने वाला नहीं है। डेड को हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं? एंड, ठीक, इसका कभी अंत होने वाला नहीं है। When all the birds are faint, जब सभी पक्षी थक जाते हैं, फेंट का मतलब हम यहाँ क्या कह सकते हैं? थक जाते हैं, ठीक है, टायर्ड। जब सारे पक्षी थक जाते हैं, विथ द हॉट सन, सूरज की गर्मी से, जब सूरज की गर्मी से सारे पक्षी थक जाते हैं, and hide in a cooling trees, और वो छिप जाते हैं, ठीक है। एंड का मतलब क्या है और हाइड का मतलब क्या है? छिप जाते हैं, ठीक है। इन कूलिंग ट्रीज, पेड़ की ठंडी छांव में, जब वो पेड़ की ठंडी छांव में छिप जाते हैं, अ वॉइस विल रन, तब एक आवाज़ उठती है, तब एक आवाज़ उठेगी, ठीक है। रन का मतलब हम यहाँ क्या कह सकते हैं? राइज, ठीक है, हमें सुनाई पड़ेगी, तब हमें एक आवाज़ सुनाई पड़ेगी।
जो धरती का काव्य है, जो धरती की कविता है, वो कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। वो कैसे चलती रहती है? जब सारे पक्षी सूरज की गर्मी से थककर पेड़ की ठंडी छांव में बैठ जाते हैं, तब एक नई आवाज़ आती है, एक नई गति आती है। वो क्या है? From hedge to hedge about the new mown mead that is the grasshopper's he takes the lead. ठीक है, तो यहाँ पर क्या है? फ्रॉम हेज टू हेज, एक हेज से दूसरे हेज तक। हेज का मतलब क्या होता है? जिसे हम कहते हैं बाड़ा, जो फसल को बचाने के लिए जो घेराव किया जाता है, ठीक है, बांस से और लकड़ी और सरपत वगैरह लगा करके, उसे हम हेज बोलते हैं। या फिर किसी जानवर को सुरक्षित रखने के लिए या फिर उसे रोकने के लिए कि वो बाहर ना जाए, उसे भी हम हेज कहते हैं। तो हम यहाँ पर हेज को लेकिन हम कह सकते हैं कॉर्नर, कोना, ठीक है। फ्रॉम हेज टू हेज, कोने कोने से, एक हेज से दूसरे हेज, हेज तक। About the new mown mead, अब जो नई कटाई हुई है उस मडो में, मड का मतलब क्या है यहाँ पर? मडो, जिसे हम चारागाह कहते हैं, खेत कह सकते हैं, फील्ड कह सकते हैं। न्यू मॉन का मतलब जो अभी अभी जिसकी कटाई हुई है, यानी जिसे जानवरों ने अभी पूरा चर लिया है, ठीक है। वहाँ से क्या आता है? This is the grasshoppers, अब ये ग्रास हॉपर की आवाज़ होती है, ठीक है। अब ये ग्रास हॉपर आता है, अब वो आवाज़ करता है। ही टेक्स द लीड, अब वो लीड लेता है, अब वो अगुआ बनता है, अब वो नेतृत्व करता है। किसका नेतृत्व करता है वो? वो करता है पोएट्री ऑफ द अर्थ का नेतृत्व कर, नेतृत्व करता है, धरती के काव्य की वो नेतृत्व करता है। कैसे? पहले तो जो पक्षी होते हैं वो चहचहा रहे होते हैं, ठीक, वो रिप्रेजेंट करते हैं धरती के काव्य को, ठीक। लेकिन जब वो थक जाते हैं तब वहाँ पर ये ग्रास हॉपर आता है, ठीक, और वो अपनी आवाज़ से धरती के जो गीत हैं उसे वो आगे बढ़ाता है। इन समर लग्जरी, समर के आनंद में, he has never done with his delight, वो कभी भी आनंद लेते हुए नहीं थकता है। ही हैज़ नेवर डन का मतलब, डन का मतलब यहाँ पर क्या है? टायर्ड हम कह सकते हैं, थका हुआ, या फिर उसका काम ख़त्म नहीं होता है, यानी वो उसका आनंद लेने का जो काम है वो कभी ख़त्म नहीं होता है। डिलाइट का मतलब क्या है? आनंद, ठीक, वो ख़त्म नहीं होता है। For when tired out with fun, जब वो थक जाता है आनंद लेते लेते, जब वो थक जाता है बहुत ज़्यादा आनंदित हो करके, he rest at ease beneath some pleasant weed. He rest, वो आराम करता है, एट ईज बड़े आराम से, बीनीथ सम प्लीजेंट वीड, किसी बड़े ही मधुर घास के नीचे वो आनंद करता है, ठीक। ही रेस्ट, वो आनंद करता है, एट ईज बड़े ही आराम से, बीनीथ का मतलब होता है अंडर, नीचे, some pleasant weed, some pleasant का मतलब क्या है? किसी अच्छे से, किसी अच्छे से वीड के नीचे। वीड का मतलब हम कह सकते हैं जो सूखी घास होती है, खरपतवार होता है, उसे हम वीड कहते हैं। तो वो किसी, मान लीजिए शरपत के किनारे या फिर किसी जो घास है ज़मीन में हुई उसके नीचे वो बैठ करके फिर वो आराम करता है। तो इस तरह से हमने देखा कि जब गर्मियों में चिड़िया और पक्षी चहचहाते हैं, वो पोएट्री ऑफ the earth को कंटिन्यू रखते हैं, उसके बाद जब वो थक करके पेड़ की ठंडी छाँव में बैठ जाते हैं, तब एक आवाज़ आती है, वो आवाज़ होती है ग्रास हपर की, वो लीड लेता है, वो पोएट्री ऑफ the earth को वो आगे बढ़ाता है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। The poetry of the earth is ceasing never, जो पोएट्री ऑफ द अर्थ है, जो धरती का काव्य है, धरती का जो गीत है, इज सीजिंग नेवर, वो कभी भी रुकने वाला नहीं है। सीजिंग का मतलब हम कह सकते हैं स्टॉप, ठीक है, वो कभी स्टॉप होने वाला नहीं है, रुकने वाला नहीं है। On a lone winter evening, उस अकेली ठंडी रात में, ठीक है, लोन का मतलब क्या है, अकेला, विंटर इवनिंग सर्दी की शाम। When the frost has wrought a silence, जब फ्रॉस्ट ने, ठंड ने, तुषार ने, फ्रॉस्ट को हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर, ठंड बहुत जब ज़्यादा पड़े उसे कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि तुषार। When the frost has wrought a silence, जब ठंड ने चारों तरफ बिल्कुल अपना सन्नाटा फैला दिया है। रॉथ का मतलब यहाँ कह सकते हैं हम, रॉथ का मतलब कह सकते हैं स्प्रेड, ठीक है, कि जब ठंड ने अपना सन्नाटा चारों तरफ फैला दिया है, फ्रॉम द स्टोन, पत्थर से, देयर श्रिल्स क्रिकेट्स सॉन्ग, फिर वहाँ क्रिकेट की आवाज़ आती है, फिर वहाँ से क्रिकेट की आवाज़ सुनाई देती है, यानी फिर झींगुर की आवाज़ सुनाई देती है। ठीक, हमने देखा कि जब सन्नाटा पसरा हुआ होता है ठंड में, बिल्कुल कोई बाहर नहीं निकल रहा होता है, सारे पक्षी सारे जानवर दुबके हुए रहते हैं ठंड की वजह से, तो वहाँ से हमें ये श्रिल वाली आवाज़ उस क्रिकेट की, उस झींगुर की सुनाई देती है। इन वार्मथ इंक्रीजिंग एवर, जिससे थोड़ी गर्मी माहौल में बढ़ जाती है, जिससे थोड़ा सा उत्साह आ जाता है। ठीक, एंड और seems to one in drowsiness half lost, और उस आदमी को जो अभी आधी नींद में खोया हुआ है, ड्राउसीनेस का मतलब क्या है, नींद, हाफ लॉस्ट आधा खोया हुआ है, जब वो आधी नींद में पड़ा हुआ है, the grasshoppers among some grassy hills, तब ऐसी स्थिति में वो जो ग्रास हॉपर है वो अभी आधी नींद में खोया हुआ ग्रासी हिल्स, घास से भरी पहाड़ियों में वो कहीं पड़ा हुआ रहता है। जब यहाँ से ये चुप हो जाएगा, यानी जब क्रिकेट चुप हो जाएगा तो पक्षी बोलना शुरू करेंगे, जब पक्षी बोलना बंद करेंगे तो ग्रास हॉपर आएगा। तो इस तरह से जो पोएट्री ऑफ द अर्थ है, जो धरती का काव्य है, जो धरती का गीत है, जो धरती का गाना है, वो चलता रहता है। ठीक, ये जॉन कीट्स की बहुत ही अच्छी कविता थी, बहुत अच्छी पोएम थी। इस तरह से आपकी ये पोएम भी ख़त्म हो गई। और डक्स एंड द कैंगरू की जो पोएम थी वो शायद अब इस बार 2022 वाले सिलेबस में नहीं है, 2021-22 के। ठीक है, आप देखिएगा बुक उसमें है नहीं। इसी पोएम के साथ ये आपकी स्टोरी और पोएम दोनों ख़त्म हो गई क्लास एट्थ की। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.